सो है गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में, Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करेंगे वो है tata teleservices Maharashtra लिमिटेड, जिसे आप लोग TTML के नाम से जानते हो। तो TTML में आपने देखा होगा अभी पिछले कुछ दिनों में 6 तारीख से लेकर अब तक अगर मैं देखूं तो बीस रुपये का उछाल शेयर में आ चुका है। जी हाँ, 63 के ऊपर था शेयर कब, 6 जून को, और 6 जून से आज आप देखोगे 9 जून हुई है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ 4 दिन। और 4 दिन में जो उछाल हमें शेयर में देखने को मिला है तकरीबन बीस रुपये का उछाल हमें जो है शेयर में आते नजर आया है, लगभग बीस तीस परसेंट, तीस परसेंट के आसपास। तो इतने जो गजब की तेजी शेयरों में बनी है, बहुत सारे शेयर है, ई के एनर्जी आप लोग, ठीक है, TTML, Suzlon energy, B C G, सभी शेयरों में उछाल। तो यहाँ पर इस शेयर के अंदर आखिरकार तेजी क्यों बनी? एक तो आप लोग देखोगे भी अ, कुछ टाइम पहले सेबी, सेबी नहीं sorry exchange, B S E exchange ने ये एक्स, अपना जो अभी आप लोग देखोगे मेंशन किया था कि उन्होंने कुछ एक शेयरों यानी लगभग 400 शेयरों के आसपास जो है अभी 400 कंपनियों के शेयरों की जो सर्किट लिमिट है वो इंक्रीज कर दी है, जिसके चलते आप लोग देखोगे इन शेयरों में काफ़ी अच्छी तेजी बनी है। जिसकी 5% थी, 10% थी, उनकी जो आप लोग देखोगे अभी 5% वालों के 10% और 5% कर दी है, और जिनकी 10% थी सर्किट लिमिट उनकी आप लोग देखो ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट कर दी गई है, जिसके चलते हमें जो अभी ये बदलाव आते नजर आए हैं। तभी जो ये शेयर आपको ये ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट, पंद्रह, बीस, सोलह ऐसे भागते हुए नजर आ रहे हैं, तो जिनकी सर्किट लिमिट चेंज हुई है। तो चलिए जानते भी क्या TTML को करंट लेवल पर उठाना सही है। पब्लिक के कमेंट आ रहे हैं, अभी देखो 7% आज शेयर भागा है, पीछे भी भाग रहा है, कहीं कोई अब, अ, इस शेयर को उठाना करंट लेवल के ऊपर सही है या फिर नहीं है, डिटेल में जानेंगे। साथ में आप लोग देखोगे आज जो वॉल्यूम हमें देखने को मिली है 9 तारीख को आज के दिन, वो 1 करोड़ 6 लाख के आसपास पहुंच चुकी है। तो वॉल्यूम भी काफ़ी ज़्यादा हाई लग रही है। सुबह सुबह आप लोग देखो कितने हाई वॉल्यूम स्टॉक में आते नजर आई है। तो चलिए जानते भी आगे के क्या इसके टारगेट वगैरह हो सकते हैं। और ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, और अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो या फिर स्विंग इंट्राडे कुछ भी करना चाहो, देखो भाई खुद के एनालिसिस करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा रिस्की है। और उन सबके साथ साथ अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की भी सलाह लीजिए। यहाँ पर आप लोग देखोगे भाई रिजल्ट्स कैसे आए थे, आपने देखे होंगे प्रीवियस लास्ट ईयर से थोड़े से अच्छे रिजल्ट्स आते नजर आए हैं, ठीक है, 1% के आसपास इंक्रीजिंग हमें देखने को मिली है। तो प्रीवियस ईयर से थोड़े रिजल्ट्स ठीक आए हैं, लेकिन उतने भी ठीक नहीं आए हैं। अ, कंपनी अभी भी आपको लॉस में देखने को मिली है। तो चलिए जानते हैं अब इसके चार्ट पर लेवल। वैसे भी स्टॉक पी रेशो आप देखोगे नेगेटिव है, ठीक है, लगभग शेयर ही हमें जो अभी, अ, इसके फंडामेंटल्स के हिसाब से देखें तो नेगेटिव देखने को मिलता है, लेकिन शेयर में गेम चलता है, ऑपरेटर गेम चलता है।
तो उस गेम में बहुत सारी पब्लिक है जो पंद्रह, बीस, तीस परसेंट लेकर बाहर निकल जाती है। तो चलो जानते हैं अब इसके आगे के क्या हमें जो अभी स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे अभी T T M L Tata tele services के अंदर सिक्स परसेंट के आसपास अभी तेज़ी देखने को मिली है। आज जो ऑर्डर वगैरह देखने को मिल रही है, यहाँ पर आप लोग देखोगे बाइंग प्रेशर थोड़ा कम है, सोलह लाख चौंतीस हज़ार क्वांटिटी आपको बाइंग के लिए लगी नजर आ रही है और सेल क्वांटिटी की अगर बात करें तो इक्कीस लाख प्लस है, यानी प्रॉफिट बुकिंग शेयर के अंदर हो सकता है। तो थोड़ा संभल के चलना आई थिंक सबसे बेस्ट है। तो चलिए जानते हैं अभी डिलीवरी पोजीशन की बात करें तो प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में जो आठ तारीख को डिलीवरी देखने को मिली, साढ़े इक्कीस परसेंट के आसपास डिलीवरी उठी थी। तो यहाँ से संभलना आई थिंक सबसे बेस्ट है करंट लेवल से। तो चलिए जानते हैं चार्ट पर इसकी क्या सपोर्ट वगैरह लेके चलें। अगर बात करें करंट लेवल के ऊपर बाय सेल करने की या फिर इसके लेवल्स की, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे नीचे में सपोर्ट क्या निकला आज का अठहत्तर रुपये दस पैसे का, और ऊपर में जो इसका रेजिस्टेंस है वो है तिरासी रुपये दस पैसे का। तो तिरासी दस का रेजिस्टेंस और नीचे में सपोर्ट है अठहत्तर दस का। तो आप लोग देखोगे भी सपोर्ट पे तो स्टॉक आते नजर आए, आप लोग देखोगे अठहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे के आसपास शेयर हमें नीचे में आते नजर आया, ठीक है। और ऊपर में अगर मैं बात करूँ तो चौरासी रुपये ऊपर में निकल चुका है शेयर, यानी कि अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है और इसके ऊपर में निकला है। लेकिन हाल फिलहाल आप देखोगे बयासी अस्सी के आसपास है, तिरासी रुपये आसपास है। तो ऐसे में अभी भी शेयर अपने उसी लेवल के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। और अगर इस लेवल को तोड़कर शेयर ऊपर में सस्टेन करे, तिरासी रुपये तिरासी दस को अगर तोड़ के ऊपर में सस्टेन करता है तो शेयर में बुलिश मोड अभी भी बरकरार है। अदरवाइज आप देखोगे भी जहां से शेयर ने भागना स्टार्ट किया तो ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग भी हमें देखने को मिल सकता है। थोड़ा ध्यान से चलना इस लेवल के ऊपर सबसे बेस्ट है। नीचे में सपोर्ट की बात करें तो अठहत्तर रुपये दस पैसे का एक स्ट्रांगली सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है नीचे में। अगर ये कटा तो शेयर आप लोग देखोगे साठ से सत्तर की रेंज के बीच में आते नजर आएगा। तो ऊपर में ये लेवल्स इसके रहेंगे, नीचे में सपोर्ट वगैरह मैंने आपको बता दिए हैं। इन लेवलों के ऊपर फोकस कीजिए। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि इन शेयरों के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। And thank you for watching the video.